जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, और आप सभी कैसे हैं ज़रूर बताइएगा। आज मैं लेके आई हूँ healthy momos की रेसिपी, जो कि बहुत इजी है और बहुत ही टेस्टी है। क्योंकि हम मैं मतलब मुझे मोमोज़ की क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है, मुझे बहुत पसंद है, पर जब भी मैं बाहर से खा लेती हूँ ना तो फिर मुझे बाद में गिल्टी फील होता है कि अरे यार मैदा खा लिया, ये अनहेल्दी है, अनहाइजीनिक है। तो इसीलिए फिर मैंने इसको आ, एक अलग तरीके से बनाने का ट्राई किया और जो कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। एक बार आप इसको इस तरीके से मेरे तरीके से ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएँगे और आप देखना बार बार बनाने की इसको ट्राई कर कीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने इसमें सूजी ली। सूजी आप अपने अकॉर्डिंग जितने भी मेंबर्स हैं उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं और इसको अच्छे से ग्राइंड करना है, मतलब एकदम से फाइन पेस्ट हो जाएगा, हल्का सा आटा जैसा लगेगा। ये पूरा तो पाउडर नहीं बनेगा पर बिल्कुल आटा जैसा हो जाएगा। तो इसको हम एक उसमें निकाल लेंगे बर्तन में। फिर इसमें से थोड़ा सा टेस्ट के लिए मैंने इसमें नमक डाल दिया। अब नमक के साथ हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि नमक अच्छे से फैल फैल जाए। और थोड़ा सा इसमें मैंने आधे कप के बराबर इसमें छाछ या कर्ड कुछ भी हो वो डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम पानी से इसका डो लगाएंगे। डो बिल्कुल ऐसा ही लगाना है जिस जिस तरीके से हम रोटी का आटा लगाते हैं उसी तरीके से लगाना है। और इसको अच्छे से मसलते मसलते हम इसका आटा लगाएंगे जिससे कि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो सूजी का क्या है कि ज़्यादा इसमें हल्का हल्का पानी डालना है और मसलते मसलते करेंगे तो ये और अच्छा चिकनाहट भी आएगी इसमें और अच्छे से ये सॉफ्ट आटा है इसका तैयार हो जाएगा। तो ये हमारा आटा तो रेडी हो चुका है। अब इसको साइड में रख देंगे हम। अब इसमें थोड़ा सा ये ताकि ऊपर सूखे नहीं इसलिए ऑयल से इसको थोड़ा सा ग्रीस कर दिया है जिससे कि ये और अच्छे से सेट हो जाए। तो ये थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको सेट करने के लिए इसको रख देंगे। तब तक फिर हम साइड में अपनी स्टफिंग बनाते हैं। स्टफिंग के लिए आप कुछ भी ले सकते हैं, पर मेरे पास इस टाइम पर पत्ता गोभी और गाजर था जिसको मैंने फाइनली चॉप्ड कर लिया था। और एक चम्मच तेल में हाई फ्लेम पे हमें इसको रखना है। हमें सब्ज़ी बिल्कुल भी पकानी नहीं है। तो बस मैंने इसमें हाई फ्लेम पे रखा है और ये फाइनली चॉप्ड करके पत्ता गोभी और गाजर को डाल दिया है इसके अंदर। अब इसमें हल्का सा मैंने इसमें नमक डाला है, नमक ज़्यादा नहीं, हल्का सा ही डालना है नमक। थोड़ी सी काली मिर्च डाली है इसके अंदर और फ्लेवर के लिए इसमें अच्छा टेस्ट और आ जाए तो मैंने इसमें एक मैगी मसाला का पैक डाल दिया है। मैं ये टोटली ऑप्शनल है, मैगी मसाला आप डाल सकते हैं या नहीं। तो मैंने इसमें एक डाला है ताकि और अच्छे से टेस्ट इसमें आ जाए। बस और फ्लेम हमारी हाई रहेगी क्योंकि अगर हम लो फ्लेम कर देंगे तो ये सब्ज़ी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी। सॉफ्ट नहीं करना है, हल्का सा इसमें क्रंचीपन रहना चाहिए। तो बस अब इन तीनों चीज़ को अच्छे से मिलाने के बाद इसको साइड में रख देंगे।
और जिससे कि ये पूरा हमारी जो मिक्सचर है वो पूरा ठंडा होने के, ठंडा हो जाए तो इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो वहाँ पे हमने आटा भी सेट कर दिया था और ये हमारी फिलिंग भी अच्छे से तैयार हो चुकी है। इसके अलावा आप इसमें बहुत सारी चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे सोयाबीन, गाजर, कैबेज और शिमला मिर्च, और जो भी चीज़ें हैं, वेजिटेबल्स जो होती हैं उसको फाइनली चॉप्ड करके हम ऐड कर सकते हैं। अब हमारी स्टफिंग भी ठंडी हो चुकी है। अब हम इसमें मोमोज़ बनाएंगे। momos आपको जित, जिस भी शेप में बना सकते हैं, जो भी शेप है उसको हम बनाएंगे। तो छोटी-छोटी इसके लोई ली और लोई को हम इस तरीके से इसको थोड़ा सा बेल लेंगे। ये इतने इजी momos हैं कि अगर आप एक बार मैदा के momos बनाओगे तो वो बनाने में प्रॉब्लम भी होगी और बहुत टाइम टेकिंग होता है और फटने के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। तो और ये सूजी के ऐसे हैं कि इसमें ना तो फटने की कोई चांसेस है ना कुछ, और एकदम परफेक्ट रिजल्ट आता है चाहे कोई भी इसको बनाए। ऐसा नहीं है कि कोई आ, मतलब कोई भी बिगनर भी है वो भी अगर इसको ट्राई करेगा तो उसके भी परफेक्ट और बेस्ट रिजल्ट आएगा। तो इस तरीके से मैंने momos के अंदर ये फिल किया है और momos को ये गोल वाला जो शेप होता है वो शेप दिया है। और अगर कहीं से फटता भी है तो हम उसको अच्छे से प्रेस करते हैं तो भी वो मतलब उसी से सेट हो जाएगा। तो इसी तरीके से मैंने ये सारे momos तैयार किए हैं। और स्टीम करने के लिए मैंने ये पाँच मिनट पहले रख दिया था जिससे कि पानी अच्छे से पूरा बॉयल हो जाए। अब इसके ऊपर एक स्ट्रेनर रख दिया है जाली, इसमें हल्का सा ऑयल लगा दिया जिससे कि momos हमारे चिपके नहीं। और जितने momos आपने बना लिए हैं वो सारे momos इसके अंदर रखने हैं, जितने भी आप एक साथ ही सारे momos हम इसके अंदर रख देंगे। अब इसको सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे और पंद्रह मिनट के बाद इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो जाएगा और ये मतलब पूरे अच्छे से तैयार हो जाएंगे ये momos. और आप इसको एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैंने इसकी चटनी के लिए शेजवान चटनी यूज़ की है और चटनी अगर आपको चटनी की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो momos की चटनी किस तरीके से इजी वे में बनाते हैं वो मैं आपसे शेयर करूँगी। और एक बार ये ज़रूर momos ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड से ज़रूर शेयर कीजिएगा। Okay, bye bye friends.